पिछले दस साल में हम देख रहे हैं कि जब से बीजेपी सरकार में आई है, इंडिया सरकार में आई है, महँगाई बढ़ गया है, रोज़गार का कोई अता पता है नहीं।
दो करोड़ लोगों को कहे थे कि रोज़गार देंगे, लेकिन दस साल में एक करोड़ लोग को भी रोज़गार नहीं मिला। केवल हिंदू मुस्लिम करके राज करना चाहते हैं।
हमारे समाज में विकास तो अभी बीजेपी के सरकार में ऐसा कुछ है ही नहीं।
लेकिन मेरा व्यक्तिगत पसंद एम के स्टालिन साहब हैं।
वोट तो ऐसे हम लोग नेता मानते हैं तेजस्वी को यंगस्टर हैं कुछ अच्छा करना चाह रहे हैं।
अभी हम मौजूद है गया जिला के नैली पंचायत के गोपी बीघा गांव में। यहाँ पर 200 घरों का गांव है और अधिकांश घरों घर जो है वो यादव समाज के लोगों का ही है। हमारे साथ कुछ यादव समाज के लोग मौजूद हैं। आइए इनसे हम जानते हैं कि इस बार वो लोकसभा चुनाव में किसे वोट करेंगे, इंडिया गठबंधन को या एनडीए गठबंधन को। इस बार लोकसभा में किसे पसंद करेंगे?
जी, हम इंडिया गठबंधन को पसंद कर रहे हैं। कारण साफ है कि दस साल में, पिछले दस साल में हम देख रहे हैं कि जब से बीजेपी सरकार में आई है, इंडिया सरकार में आई है, महँगाई बढ़ गया है, रोज़गार का कोई अता पता है नहीं, और सिर्फ ये लोग धर्म के नाम पे, ये लोग इस धर्म के नाम पे इस देश में लोग राजनीति कर रहे हैं। और ऐसे में एक मुझे ऐसे में मानना है कि हमें एक ऐसे अल्टरनेट अल्टरनेटिव की ज़रूरत है जो हमें रोज़गार दे, जो देश के विकास में काम करे, ना कि वो हिंदू मुस्लिम करे। और अभी के टाइम में यादव समाज पढ़ाई लिखाई पे पढ़ाई लिखाई में अपना पूरा ध्यान पूरा ध्यान दे रहा है। और यादव समाज का पूरा ये मतलब एम है कि हम लोग पढ़ाई लिखाई करें, सरकारी नौकरी लें या प्राइवेट नौकरी में अच्छा नौकरी लें। लेकिन जैसा माहौल एनडीए वाले बना रहे हैं, हमें नहीं लगता कि हम नौकरी ले पाएंगे, या जिस प्रकार का वो अराजक माहौल बना रहे हैं, वो बेरोजगारी बढ़ रही है जिस तरह से, उससे देखते हुए इंडिया का ही समर्थन हम लोग करेंगे। सेकुलरिज्म हो, सोशलिज्म हो, इन सभी चीज़ों को इंडिया के लोग ही मान रहे हैं। और ये तो लोग तो बीजेपी वाले तो संविधान बदलने की बात करते हैं।
बता रहे थे कि बीजेपी वाले लोग संविधान बदलने की बात कर रहे हैं। आइए हमारे साथ कुछ और लोग भी मौजूद हैं, उनसे जानते हैं कि उनका क्या राय है। नरेंद्र मोदी के कामों को किस नज़रिए से देखते हैं?
नरेंद्र मोदी सिर्फ बहानाबाजी कर रहे हैं, कोई कोई काम ऐसा नहीं है। दो करोड़ लोगों को कहे थे कि रोज़गार देंगे, लेकिन दस साल में एक करोड़ लोग को भी रोज़गार नहीं मिला। केवल हिंदू मुस्लिम करके राज करना चाहते हैं। और संविधान बदलने की, संविधान इतना आसान चीज़ नहीं है कि लोग, लेकिन इन लोग अपना स्तर से कुछ काम भी कर रहे हैं, इसलिए हम लोग इंडिया को समर्थन करते हैं।
बोल रहे थे कि बीजेपी में लोग वाले जो लोग हैं वो खाली दिलासा दे रहे हैं, कोई काम नहीं कर रहे हैं। हमारे साथ कुछ और लोग भी मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। इंडिया गठबंधन में प्रधानमंत्री का चेहरा किसको मानते हैं?
अभी तो यही क्लियर नहीं हुआ है कि पीएम का कौन उम्मीदवार इंडिया तरफ से है। और अगर उम्मीदवारी उनको पता चलता है कि पीएम पद के लिए किसी का नाम देते हैं तभी उसके बाद हम लोग सोचते हैं कि वोट किनको किया जाए।
किसका चेहरा देखना पसंद करेंगे? इंडिया गठबंधन
ऐसे तो अभी इंडिया गठबंधन में हर कोई तो दूल्हे बनना चाह रहा है यहाँ पे। अब तो चेहरा क्लियर हो के वो लोग अपना करे, इसके बाद ही कुछ कर सकते हैं हम लोग।
बता रहे थे कि इंडिया गठबंधन में अभी तक प्रधानमंत्री का कोई चेहरा नहीं है, चेहरा आने के बाद ये सोचेंगे। कुछ और लोग हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं कि क्या कहना चाहते हैं ये। आपके समाज में कितना विकास हुआ है?
हमारे समाज में विकास तो अभी बीजेपी के सरकार में ऐसा कुछ है ही नहीं। और इंडिया गठबंधन का अभी रफ्तार चल रहा है, देखिए कैसा विकास होता है इनको सरकार आने के बाद।
बोल रहे हैं कि अभी तक तो विकास हुआ नहीं है, मगर इंडिया गठबंधन में विकास होने का संभावना है। आप बताइएगा कि राजनीतिक में यादव समाज का भागीदारी कितना रहा और किनके रीजन में रहा?
देखिए, यादव समाज शुरू से राजनीति में एक्टिव रहा है, ये कोई नई बात नहीं है। जब देश स्वतंत्र नहीं हुआ था उस समय भी हमारे राय बहादुर रास बिहारी मंडल जो थे, बिहार के बड़े क्रांतिकारी थे, महेंद्र गोप थे, उन्नीस उन्नीस सौ बयालीस के भारत छोड़ो आंदोलन से जुड़े हुए थे वो। देश की आज़ादी के बाद भी पहले जो पिछड़ा समाज के मुख्यमंत्री बने थे वो सत्येंद्र बाबू बने थे और उसके बाद बीपी मंडल बने थे मुख्यमंत्री, वो यादव समाज से ही थे। दरोगा राय, और उसके बाद फिर नब्बे के दशक में लालू यादव जी आए, मुख्यमंत्री बने, और अभी हमारे तेजस्वी जी उप मुख्यमंत्री हैं। तो यादव समाज शुरू से पॉलिटिकली एक्टिव रहा है, चेतना राजनीतिक चेतना संपन्न रहा है और यादव समाज ने शुरू से अलग ढंग की पॉलिटिक्स की है। जिस दौर में कांग्रेस का भी राज था और कांग्रेस के भी लोग अपने मन से बहुत से काम कर रहे थे, उस समय भी हम लोग हम लोग जनता दल को वोट दे रहे थे, हम लोग कम्युनिस्ट पार्टी का समर्थन कर रहे थे और हम लोग जो भी अल्टरनेटिव मौजूद था उसको समर्थन कर रहे थे।
आपके जाति में अभी तक विकास कितना हुआ है?
क्या
विकास विकास हाँ,
जाति में? देखिए, मेरा मानना है कि जाति के लोगों का बहुत ज़्यादा विकास नहीं हुआ है व्यक्तिगत रूप से, क्योंकि अभी भी शिक्षा के क्षेत्र में हमारा समाज बहुत पिछड़ा हुआ है और अभी के डेट में जो समाज शिक्षा के क्षेत्र में पिछड़ा हुआ है वो वास्तव में पिछड़ा है।
आप अपना नेता किसको मानते हैं, समाज के नेता?
देखिए, मैं समाज के नेता किसी एक व्यक्ति को तो नहीं मानता हूँ, लेकिन मैं इंडिया गठबंधन की तरफ से अगर मुझसे पूछे कि मुझे कौन पसंद है तो मैं एम के स्टालिन साहब को मैं पसंद करता हूँ। हालांकि अगर चुनाव जीतने के बाद सांसद बनेंगे, वो लोग चुनेंगे, अच्छी बात है, वो, वो वही चुनेंगे, अच्छी बात है, लेकिन मेरा व्यक्तिगत पसंद एम के स्टालिन साहब है।
बता रहे थे कि अभी तक ज़्यादा विकास नहीं हुआ, पढ़ाई के क्षेत्र में यादव समाज अभी भी पीछे है। और बात करते हैं लोग, इस बार इंडिया गठबंधन है और एनडीए गठबंधन है, किसको वोट करना चाहेंगे?
वोट तो ऐसे हम लोग नेता मानते हैं तेजस्वी को, यंगस्टर हैं, कुछ अच्छा करना चाह रहे हैं, लेकिन तय तो ये हो ना पहले कि हम लोग का पीएम होंगे कौन महागठबंधन में।
कुछ तो सोच के रखे होंगे।
ऐसे कुछ सोचने से नहीं होता, बहुत सारा पार्टियां भी मिले हैं एनडीए में, इंडिया में, और उन लोग तय करेंगे कि कौन अभी माने प्रधानमंत्री के लिए उम्मीदवार या सब उनको मान्यता देते हैं।
हम मौजूद थे गया के गोपी बीघा गांव में, जहां पर लोग यादव समाज के लोगों का कहना है कि हम लोग इंडिया को वोट करेंगे और रही बात प्रधानमंत्री चेहरे का, तो वो आने वाला वक्त ही बताएगा। पंकज कुमार, bihar tak, गया।